हेलो एवरीवन, नमस्ते and welcome back to the channel. तो मेरा नाम है नीतू और यहाँ पर मैं पोस्ट करती हूँ बहुत सारी ऐसी वीडियो जो हमारे घर और किचन से जुड़ी हैं। तो अगर आप इस चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करके ऑल पे सिलेक्ट करना, जिससे टाइम टू टाइम आपको सारी ही वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहें। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो, लेट्स बिगिन। किचन की शुरुआत करते हैं आज हम फ्रिज से। तो जब भी हम फ्रिज को ओपन करते हैं कोई सामान निकालने के लिए या फिर रखने के लिए, तो जो भी सामान रखा होता है उसके अंदर उन सब की खुशबू और बदबू इकट्ठी होकर हम तक पहुंचती है और हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। तो कोई भी हमें अपने बच्चों की एक पुरानी रफ़ नोटबुक लेनी है और उसके कोई भी भरे हुए पेजेस आपको ले लेने हैं और इन्हें आप लाइनर के तरीके से अपने फ्रिज में बिछा दीजिए। इसकी जगह आप न्यूज़पेपर भी यूज़ कर सकते हैं और वो भी बिल्कुल ऐसे ही काम करेगा। अब आप इसके अंदर जब भी कोई सामान रखेंगे, फ्रूट रखेंगे या कोई सब्जियां, कोई भी आइटम, तो उनकी जो भी बदबू या खुशबू होगी वो ये पेपर्स एब्जॉर्ब कर लेंगे और नेक्स्ट टाइम जब आप फ्रिज खोलोगे तो आपको ये बदबू नहीं मिलेगी। टाइम टू टाइम आप इनको चेंज करते रहिए, जिससे फ्रिज भी लंबे टाइम तक फ्रेश बना रहेगा। बढ़ते हैं वीडियो में आगे और इस तरीके के जो भी फ्रूट्स की पैकेजिंग होती है, जब हम फ्रूट्स ख़रीदते हैं ऑनलाइन या कहीं सुपरमार्केट से जाकर, तो इस तरह की पैकेजिंग में मिलते हैं। इन्हें मैं बिल्कुल भी नहीं फेंकती हूँ और जो भी फ्रूट्स इसके साथ आते हैं उन्हें मैं इसी में स्टोर करती हूँ। अच्छे से इसमें वॉश भी हो जाते हैं और इसमें कई सारे होल्स बने होते हैं जिससे पानी बहुत आराम से ड्रेन आउट हो जाता है और हम फ्रूट्स को इसी में स्टोर करके रख सकते हैं। जो भी एक्स्ट्रा बचे हुए ऐसे कंटेनर्स हैं मेरे पास, उसमें मैं अपनी कुछ वेजिटेबल्स को भी स्टोर कर लेती हूँ। सबसे पहले नीचे मैं एक लाइनर के लिए पुराना कपड़ा बिछा देती हूँ और उसके ऊपर सारी सब्जियाँ रख देती हूँ। बहुत अच्छे से सब्जियाँ फ्रेश बनी रहती हैं। अब चाहे तो इन्हें मैं फ्रिज में रखूँ या बाहर, बहुत अच्छे से नीट और क्लीन लुक में अपीयर होंगी और कोई पैसे भी मुझे खर्च नहीं करने पड़े इनके लिए। घर के कामों को बहुत अच्छे से करना हमें बखूबी आता है और ऐसे ही आज मुझे फ्रिज में कुछ कवर्स चेंज करने थे अपने माइक्रोवेव और फ्रिज के ऊपर, तो इन कवर्स को हटाकर इन्हीं से मैंने हल्के हल्के माइक्रोवेव और फ्रिज के ऊपर साफ़ कर दिया और इन कवर्स को जाकर रख दूंगी अपने लॉन्ड्री एरिया में। तो यही हमें करना है और इसके बाद हमें दूसरा कवर तुरंत ही लाकर लगा देना है, अपने काम को छोड़ना नहीं है बाद के लिए, तुरंत के तुरंत कर देंगे तो कोई भी एक्स्ट्रा टाइम नहीं लगता है और ना ही ज़्यादा एफर्ट्स लगाने पड़ते हैं और चीज़ भी जहाँ से शुरू होती है वहीं पर ख़त्म हो जाती है। साथ ही साथ थोड़ा सा गंदा लग रहा था तो मैं एक Microfiber क्लॉथ से इसको भी थोड़ा सा क्लीन कर दूँगी, जिससे चीज़ें तुरंत के तुरंत सारी ही अच्छी हो जाएंगी और मुझे भी काफ़ी सुकून मिलेगा।
cleaning का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टूल है Microfiber क्लॉथ। ये स्नैप क्लीन के Microfiber क्लॉथ हैं जो 40 बाई 40 सेंटीमीटर में स्क्वायर शेप में हमें मिल जाते हैं। कई सारे कलर्स इसमें अवेलेबल हैं। 350 जीएसएम वेट है इनका, जिससे इनकी एब्जॉर्बेंसी की कैपेसिटी काफ़ी हाई होती है। 70% पॉलिस्टर एंड 30% पॉलीअमाइड थ्रेड से ये बने हुए हैं। ये क्लॉथ काफ़ी थिक, एब्जॉर्बेंट एंड काफ़ी फ्लफ़ी और सॉफ्ट हैं, जो एवरी डे cleaning और डस्टिंग में काफ़ी हेल्प करते हैं। इनसे कई तरह के काउंटर्स, कैबिनेट, अप्लायंसेज, सिंक की डस्टिंग हम कर सकते हैं। तो मैंने अपनी शेल्फ़ को छोड़ा हुआ था, एक पार्ट को छोड़ा हुआ था तीन चार दिन से, और इसे मैं क्लीन करके आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगी कि कैसे ये वर्क करता है। बहुत अच्छे से एक दो वाइब में ही जितनी भी डस्ट है उसे एब्जॉर्ब कर लेता है, बिल्कुल मैग्नेट वर्क करती है वैसे ही। तो ये जो क्लॉथ्स हैं वो 500 टाइम्स वॉशेबल हैं, मशीन वॉशेबल हैं विद माइल्ड डिटर्जेंट। यूज़ करने के बाद आप इन्हें साफ़ पानी से पहले धो दीजिए, उसके बाद आप किसी भी माइल्ड डिटर्जेंट से इन्हें वॉश कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो परचेज़ कर सकते हैं। तो वापस आते हैं अपने वीडियो पर और अब शेयर कर रही हूँ अच्छी सी हैक। जो भी आपकी किचन के पुराने बर्तन हैं, थोड़े से चटक गए हैं या कुछ में कुछ डिफेक्ट आ गया है, तो उनका मेकओवर करके उन्हें डिफरेंट वे में यूज़ करिए। मैंने अपनी एक चटकी हुई थाली को इस तरीके से मेकओवर दिया है, डेकोपाज करके एक ट्रे बना ली और इसे मैं Organization में अपने घर में अलग-अलग जगह पर यूज़ करती हूँ। तो फ़िलहाल मैं इसे अपने माइक्रोवेव के ऊपर रखने जा रही हूँ और वहाँ कुछ मसालों की डब्बियाँ यहाँ पर रख दूँगी। तो बहुत अच्छे से चीज़ें डिस्प्ले हो रही हैं और पुरानी चीज़ें यूज़ में भी आ गई। मेरे पास ना ज़्यादा तो कलेक्शन नहीं है टिफ़िन का, बट दो चार टिफ़िन एक्स्ट्रा हमेशा रखे ही रहते हैं। तो इन सबको मैं कैसे ऑर्गेनाइज़ करती हूँ यही मैं आपको दिखाना चाह रही हूँ। कुछ बॉटल्स हैं तो इन सबको मैं एक कार्टन बॉक्स के ऑर्गेनाइज़र में रखूँगी। ये बहुत पुराना ऑर्गेनाइज़र मेरे पास है करीब तीन चार साल से और अभी तक अच्छी कंडीशन में है, तो ये भी मैं अलग-अलग जगह पर यूज़ कर लेती हूँ। फ़िलहाल मैं इसे अपनी किचन में ही यूज़ कर रही हूँ। जो भी एक्स्ट्रा बॉटल्स हैं, जो एक्स्ट्रा टिफ़िन्स हैं, इन्हें मैं इसमें प्लेस करके कहीं पर भी इस ऑर्गेनाइज़र को रख देती हूँ। जब चाहिए होता है तो ईज़िली मैं इसे निकाल भी लेती हूँ। और टिफ़िन भी एक ही जगह पर सेग्रीगेटेड रखे रहते हैं, हिलने डुलने से गिरते भी नहीं हैं और दिखने में भी काफ़ी अच्छा लुक आता है। देखिए, किसी भी चीज़ की प्री प्लानिंग बहुत इंपॉर्टेंट है और वो उतने ही मायने रखती है जितने कि बाकी के काम। इससे माइंड भी सेट रहता है और हमारे टाइम और एफर्ट्स भी कम हो जाते हैं उस चीज़ को देने के लिए। तो पूरे महीने का मेरा एक प्लान रहता है, प्रिपरेशन रहती है पहले से ही कि उसी के हिसाब से मैं शॉपिंग करती हूँ। बट कई बार होता है चीज़ें अवेलेबल नहीं होती हैं या बच्चों का मन करता है तो उसके हिसाब से भी हमें चेंज लाना पड़ता है। तो अगले दिन मुझे क्या बनाना है इसका कभी-कभी मैं पहले से ही लिख के रख लेती हूँ। एटलीस्ट एक दिन का तो हम लिख ही सकते हैं, पूरे महीने का ना लिखें तो, और इससे भी काफ़ी अच्छे से हमारा टाइम सेट हो जाता है।
अब बारी आती है एक बहुत ही प्यारे से डीआईवाई की, जो मैंने बिल्कुल कबाड़ वाले आइटम से बनाया। एक जूस की केन थी खाली और कुछ पुराने कपड़े और फेविकोल का यूज़ करके ऐसा मैंने एक डिस्पेंसर ऑर्गेनाइज़र बनाया है जिसमें मैं पुराने कपड़े रखूँगी। तो मैं ज़्यादातर कोशिश करती हूँ ऐसे ही कबाड़ को यूज़ करने का। जब ये ख़राब हो जाता है तो इसे फेंकने में मुझे कोई भी दुख नहीं होता है। अगर मैं यही चीज़ें परचेज़ करके लाऊँ सौ दो सौ रुपये की और वो टूट जाएँ या ख़राब हो जाएँ तो फेंकने में एक बार तो सोचते हैं यार इतना महंगा लाए थे और कुछ भी नहीं चला। तो ऐसी चीज़ों को भी आप यूज़ करिए। तो यही था आज का वीडियो और ऐसे ही मैं अपने कामों को मैनेज करती हूँ, अपने घर को ऑर्गेनाइज रखने की कोशिश करती हूँ। I hope आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching.